Hello friends, welcome to garden tips. I am Mita Bishnoi. ये जो फ्लावर्स हैं ये peace Lily के फ्लावर्स हैं, वाइट कलर के होते हैं और ये इनकी स्पैथ कहलाती है। ये मॉडिफाइड लीफ होती है और बहुत खूबसूरत इंडोर एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है जो लेट स्प्रिंग में, अभी मई फर्स्ट वीक है, अप्रैल एंड से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है और फ्लावर्स वाइट कलर के ही बहुत खूबसूरत लगते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, कई बार ये हम लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं कि इसकी जो फ्लावर्स होते हैं वो green होने लगते हैं। क्या रीज़न है जिसकी वजह से आपके peace Lily के फ्लावर्स green हो रहे हैं? इसके दो तीन रीज़न हैं, आज हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे क्या-क्या रीज़न है और आप इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं। Peace Lily के फ्लावर्स बहुत खूबसूरत लगते हैं और ये चलते भी बहुत लंबे हैं। एक बार खिलते हुए लेके आते हैं अगर आप नर्सरी से तो देखेंगे दो एक हफ्ते तो आराम से चलते हैं। तो ये आपके घर में जब नई नई कलियां आएंगी, धीरे धीरे खिलेंगी, करीब तीन हफ्ते रहेंगे कली से लेकर फ्लावर विल्ट होने तक। तो कई बार जब आप देखेंगे कि जब ये फ्लावर्स ओल्ड हो गए हैं, पुराने हो गए हैं, तो ये हल्के से green कलर में टर्न हो रहे हैं। दिखाती हूँ, जैसे ये दोनों फ्लावर्स मेरे बहुत दिनों से खिले हैं। अब देखिए इसमें green कलर का टिंज आ रहा है, ये भी इसमें हल्का green हो गया है। और बाकी जो नए नए फ्लावर्स खिले हैं उनमें पीछे भी ये वाइट होता है फ्लावर। तो green होने का ये भी कारण होता है, ये जो फ्लावर है ये थोड़ा पुराना हो गया है। जैसे जैसे ओल्ड होने लगते हैं ये हल्के green कलर में टर्न होने लगते हैं, एकदम मिल्की वाइट नहीं रहते। और इसके अलावा दो और रीज़न मैं आगे चल के बताऊंगी आपको जिसकी वजह से आपके ये peace Lily के खूबसूरत वाइट फ्लावर्स थोड़े green होने लगते हैं। सबसे पहले रीज़न जिसकी वजह से आपका प्लांट में जो ये फ्लावर्स खिल रहे हैं वो green हो रहे हैं, वो है लाइट इशू। लाइट इशू में क्या होता है कि ये जो स्पैथ है ये मॉडिफाइड लीफ है जैसे मैंने कहा, तो क्या होता है जब आपके एरिया में आपके प्लांट जब अगर बहुत ज़्यादा सनलाइट में रखा हुआ है तो ये ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करेगा और प्लांट के जो फ्लावर्स हैं वो green होने लगेंगे, क्योंकि इनमें कैपेसिटी है, ये मॉडिफाइड लीफ है तो ये बहुत ज़्यादा सनलाइट में क्लोरोफिल की वजह से green होने लगेंगे, फोटोसिंथेसिस करेंगे ताकि प्लांट को और एनर्जी मिले और फूड मिले। उसको अवॉइड करने के लिए आप थोड़ा इसको ब्राइट लाइट में रखें, मगर फिल्टर्ड लाइट हो। एकदम डायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे तो ज़्यादा लाइट की वजह से इसमें फ्लावर्स green होने लगेंगे। अवॉइड करने के लिए आप right amount of filtered light रखें, ब्राइट हो मगर फिल्टर्ड हो, चाहे इंडोर हो प्लांट और चाहे आउटडोर हो।
दूसरा रीज़न है कि ये प्लांट में आपने बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन और आयरन वाला फर्टिलाइज़र डाल दिया है। जब बहुत ज़्यादा इसमें नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र डाल देते हैं तो प्लांट की ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है और आयरन के बहुत हाई कंटेंट की वजह से भी जो फ्लावर्स हैं वो थोड़ी ग्रीन कलर की होने लगेंगी। तो उसको अवॉइड करने के लिए आप जैसे ही सर्दियाँ ख़त्म होंगी थोड़ा फर्टिलाइज़ तो ज़रूर करें, मगर डाइल्यूटेड फॉर्म में करें और बहुत रिच इन नाइट्रोजन ना हो, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स रिच हो, सीवीड एक्सट्रैक्ट डाल सकते हैं, सरसों खली फर्मेंटेड डाल सकते हैं, मगर बहुत डाइल्यूटेड फॉर्म में उसको लिक्विड को डाइल्यूट करके डालें और 15-20 दिन में एक बार डालें। बहुत कॉन्सेंट्रेटेड फर्टिलाइज़र अगर छोटा प्लांट है डाल देंगे तो इसके फ्लावर्स ग्रीन होने लगेंगे। अब ये क्वेश्चन है कि जब आपके ये फ्लावर्स ग्रीन हो गए क्या आप इनको काट सकते हैं? वो आपकी पर्सनल चॉइस है, आप काटना चाहें तो काट भी सकते हैं। अगर आपको और भी प्लांट्स के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए आप मेरा चैनल विज़िट कर सकते हैं और सब्सक्राइब। Thanks for watching.